और इसलिए हमको तो 36 गड़ अलग चाहिए और मैं उनको कहता है था कि कॉंग्रेस के होते हुए आपको उतरा खंड नहीं मिलेगा आपको 36 गड़ नहीं मिलेगा आपको जार खंड नहीं मिलेगा भारती जनसंग का आपको वचन देता है कि हम अगर आएंगे तो आपका ये जो तर्क संगत हमारे सामने बात रखी है अलग प्रांत की वह हम बना करके देंगे मैं इस बात का जिकर इसलिए कर रहा हूँ कि मैं हमारी सरकार 1998 में बनी वाश्मेही जी प्रधान मंत्री बने उन्होंने देश के ग्रह मंत्री का दाइद को मुझे सौपा और कहा कि आपका दाइद को है मुझे हमेशा याज आता था कि मैंने वचन दिया था जार खंड के लोगों को मैंने वचन दिया था उत्रा खंड के लोगों को मैंने वच्चन दिया था 36 गड़ के लोगों को कि कॉंग्रेस पार्टी जब तक नई दिल्ली में बैठी है तब तक आपको आपके प्रांत महीं मिलेंगे लेकिन अगर भारतिय जनसंग का शासन कभी आ गया तो जरूर मिल जाएगे और मैंने का कि ग्रह नए प्रांत बनाना ग्रह मंत्री का कारिय रहता है वही विध्यक प्रस्तुत करता है और मुझे आज इस बात का गर्व है कि मैं इन तीनों प्रांतों में जाता हूँ तो लोगों को लगता है कि ये प्रांत इनों ने बनाया और मैं उनको कहता हूँ कि मुझे भी उस दिन बहुत खुशी हुई जिस दिन जारखंड का उतराखंड का और चक्तिस गड़ का प्रांतों का विधियत प्रस्तुत करके और दोनों सदनों में लगबग सर्वसम्मती से बिना किसी ज़्यादा विरोग के और इसको पारित करव और तब मुझे ये भी बाद खटक किये मन में अगर उस समय हमने अपने मैनिफेस्टों में तेलंगाना भी लिखा होता नहीं लिखा था उसका कारण है कि हमारे कुछ सेहियोगी दल थे दूसरी पार्टी हो के जो इससे सहमत नहीं थे बाद में सहमत हो गए कम से कम आफचारिक रूप से तो उन्होंने कह दिया चलंगाना का समर्थन कर दिया उस समय अगर समर्थन किया होता तो जिस प्रकार से 36 गड़ उत्रा खंड और चार खंड बिना किसी ज्यादा विवाद के उस समय भी जो उस समय के वहां के मुख्यमं प्रक्षमें नहीं थे लेकिन फिर भी पारित हो गया और भारतिये जनसंग के और जनतापार्टी के नेत्रतों में जो इंडिये सरकार बनी उन्होंने ये तीन प्रांट बना दिये अगर उस समय हमारे सेयोगी बाकी भी सब वो मानते अगर उस सेयोगी हमारे थे जिनके हमारे स्पीकर भी बने थे और वो सम्मान जाते तो हम उसी समय उत्रा खंडत का फैसला वैसे ही कर देते और फिर आपको इतना कष्ट करके यहां दिल्ली आने की जुरूरत ना पढ़ती तेलंगाना से यहां आ जाते और मैं आपको फिर से कहने आया हूँ कि इस समय सरकार जो है उस सरकार नाम की है सारी दुनिया कह रहे ही कि क्या हो गया इस सरकार को आज सुबह सुबह एक अमेरिका का प्रसिद्ध अख़बार है उसको में देख रहा था उसमें लिखा था कि कुछी समय पहले तक हम कहते थे कि 21 वी शताब्दी में जो महा शक्तियां बनने वाली है तो उनमें से एक तो भारत होगा लेकिन पिछले इन 5-7 महिनों में जो दशा देख रहे हैं इस सरकार की यूपिये की सरकार की यूपिये के प्रधान मंतरी की यूपिये जिस पार्टी के अधील है उस पार्टी की अध्यक्षा की तो उन सब को देख करके लगता है कि भारत इसा महान देश कैसे बनेगा लेकिन मैं कहता हो कि इन लोगों को मत देखो हिंदुस्थान की जबता में आज भी य여 शक्ति है कि 21-1 की शताब्धी को भारत की शताब्धी बनाकर दिखाए और भारत इसी इती शताब्दी में शताब्दी के अर्द शताब्दी पूरी होने से भी पहले पहली पंती में खड़ा होगा दुनिया के देशों की और तेलंगाला की मांग को कोई रोक नहीं सकता मुझे इस बात की विशेश खुशी है कि मैंने अपनी अंतिम यात्रा में जब मैं महेंगाई के खिलाफ वरिष्टाचार के खिलाफ और काला धन जो विदेशों में रखा है भारतियों का उसको वापस लाने के लिए मांग करने के लिए निकला था तो सारे हिंदुस्थान में बहुत जबरदस जनसमर्थन उसको मिला लेकिन जैसा जनसमर्थन मैंने तेलंगाना के खित्र में देखा और मैं मानता हूं कि वह जो जनसमर्थन था वह केवल इन तीन मांगों के कारण नहीं था वह इस कारण भी था कि वहां की जनता इस बात से बहुत दुखी है कि वर्तमान सरकार ने कॉंग्रेस ने वचन दे करके भी संसद में वचन दे करके 2009 में उस समय के ग्रह मंत्री ने संसद में वचन दिया कि हमारी सरकार मंत्री वंडल में साथ रहे और ये तो उनमें से है कि जब हिंदुस्टान सारे में दो ही सीटे मिलीती भारती जनता पारटी को केवल दो तब यह एक अ हमारी पारटी उनमें से है कि दो सीटे आई थी तो भी चिंदा नहीं की और जनता का समर्थन प्रात्व करने के लिए दो से च्छे आसी बनेगे च्छे आसी से फिर जो बढ़ते गए बढ़ते गए तब तक नहीं रुके जब तक 1998 में वाजपेई जी के नेत्रत्व में भारती जनता पार्टी की इंडि तकलीफे होती है मेंगाई तो आई जाती है बड़ा बड़ा एकोनमिस के आज बैठे हुए हैं प्रधान मंतरी बन करके कैसी मेंगाई लाई है आम आदमी की कितनी परिशानी है गरीब की खास करके इतने दुखी हैं लोग इतने दुखी हैं इसलिए मैं मानता हूं कि कोई दुसरा हिलाएद नहीं सिवाए इसके कि नई दिल्ली में शासन बदलना चाहिए और नई दिल्ली में शासन बदल करके और आप ऐसी सरकार लाइए जो सरकार तेलंगाना के बारे में वैसे ही क्रतिबद्ध हो अपने मैनिफेस्टों में लिख करके आए जैसे हमने 36 गड़ जार खंड उतरा खंड के गोश्रा पत्र में लिख करके और उसको आने के तुरंट बात कार्यानवित करके दिखाया वैसे आप लाइए तो मैं यकीन करता हूं कि वर्षों से चल रही आपकी यह इच्छा जरूर पूरी होगी इसको कोई रोक नहीं सकता आखिर तो जनता की इच्छा है जरूर भी बहने हैं लोगों को यह भी कहता हूं कि अगर बाकी प्रांत बने हैं जो जो प्रांत बने हैं तो दूसरे किसी का विरोत करके नहीं बने हैं आंधर के बाकी जो प्रांत बनेंगे जो भी बनेंगे उनका धिरोध नहीं करना किसी का अच्छे बनने चाहिए बढ़िया बनने चाहिए आखितो आज आंधर के आप पूरे सभी हिस्सा है उसका और कल एक प्रांत बने दो प्रांत बने जितने भी और बने लेकिन उन सब को अपना स्दे मिले, ये एक कोशिश करनी चाहिए, मैं एक बार पुना, अपने सभी भारती जनुता पार्टी के कारे करताओं का, जो इस ख्षेत्र का काम करते हैं इस ख्षेत्र का नेत्रत्व करते हैं उन सब को बधाई देता हूँ आप सभी को बधाई देता हूँ विशेश कर अपनी बेहनों को बधाई देता हूँ जो अपने घरों से चल करके और इतनी बड़ी संक्ता में यहां पर आये हैं बहुत बहुत धन्यवाद कहिए जै तिलंगाना भारत माता की बहुत धन्यवाद